Hello students, welcome back to this channel. So students, इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 4.2 को कंटिन्यू करेंगे। We will solve question number fifth of exercise 4.2 of class 8 Punjab school education board की 2023-24 वाली न्यू बुक से। Draw histogram of the following. So यहाँ पर जो गिवन डेटा है उसके लिए हमने हिस्टोग्राम बनाना है। तो जैसे हमने हिस्टोग्राम्स बनाए हैं question number fourth and question number third में, बिल्कुल वैसे ही आपने हिस्टोग्राम्स बनाने हैं यहाँ पर। सो ऑलरेडी यहाँ पर मैंने X axis and Y axis draw कर ली हैं, ठीक है। पॉइंट ऑफ ओरिजिन मार्क कर दिया है ज़ीरो एंड जो यहाँ पर हमें क्लास इंटरवल्स दिए थे वो किस चीज़ के दिए थे, डेली अर्निंग्स इन रुपीज़। तो एक्स एक्सिस के ऊपर मैंने इसको मेंशन कर दिया daily earnings in rupees and Y axis के ऊपर हम रिप्रेजेंट कर देंगे नंबर ऑफ पर्सनस को। ओके, अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो हमें क्लास इंटरवल्स दिए हैं वो कहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं, 450 से। सो, यहाँ पर मैंने वैसे ही अकॉर्डिंगली मार्किंग्स कर दी हैं। यहाँ पर हमें क्लास इंटरवल्स का जो साइज़ है वो क्या दिया हुआ है, 450 टू 500, 500 टू 550, 550 टू 600, इस तरह से। मतलब जो क्लास इंटरवल्स हैं वो 50-50 के हैं यहाँ पर। ओके, सो यहाँ पर हमने मार्किंग कर दी 450 से 450, 500, 550, 600, इस तरह से up to 800। Last class interval यहाँ पर 700 टू 750 दिया है ना, तो मैंने एक एक्स्ट्रा मार्किंग कर दी 800 वाली, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ का और ध्यान रखना है, जैसे मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन किया था question number third and question number fourth में कि यहाँ पर हम लगाएंगे इस तरह से किंक, ठीक है, जिसका मतलब है कि हमने ब्रेक लगाई है यहाँ पर। अब क्यों लगाई है ये मैंने बहुत ही ज़्यादा डिटेल में आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था, यहाँ पर मैं फिर से थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ। क्योंकि यहाँ पर जो क्लास इंटरवल्स हैं वो 50-50 के हैं एंड हमें जो डेटा दिया हुआ है क्वेश्चन में वो 450 के आगे वाला दिया हुआ है, मतलब 450 से लेके 750 तक का। अब 450 से पहले क्या था उसके बारे में तो हमें कुछ नहीं पता, राइट। सो इसलिए हम यहाँ पर इस तरह से ब्रेक लगा देते हैं, हम किंक लगा देते हैं, क्योंकि ये देखो ये जो बाकी के ब्लॉक्स हैं ये तो 50-50 रिप्रेजेंट कर रहे हैं, राइट। अगर हम ग्राफ के स्केल की बात करें एक्स एक्सिस के ऊपर, बट जो ये वाला ब्लॉक है 0 से 450 वाला, अब ये तो 450 रिप्रेजेंट कर रहा है, राइट, जबकि बाकी के जो ब्लॉक्स हैं वो 50-50 का साइज़ रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। सो फिर स्केल प्रॉपर नहीं आएगा ना ग्राफ का कि जो ये वाला ब्लॉक है ये 450 का साइज़ रिप्रेजेंट कर रहा है एंड जो बाकी के ब्लॉक्स हैं वो 50-50 का साइज़ रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सो इसलिए यहाँ पर हमने इस तरह से ब्रेक लगा देनी है, मतलब किंक लगा देनी है। ओके, अब हम बात करते हैं वाई एक्सिस की। वाई एक्सिस के ऊपर हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं नंबर ऑफ पर्सन्स को and number of persons basically frequency को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। ये क्लास इंटरवल्स हो गए एंड ईच क्लास इंटरवल में कितने कितने पर्सनस फॉल कर रहे हैं वो क्या होता है number, that is frequency. So number of persons frequency को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो वाई एक्सिस के ऊपर आपने बड़े से बड़ा नंबर 25 रिप्रेजेंट करना है। सो स्केल हम थोड़ा बड़ा चूज़ करेंगे ताकि कम बॉक्सेस का यूज़ करके ऊपर की तरफ हम ज़्यादा डेटा रिप्रेजेंट कर सकें, ठीक है। वैसे आप छोटा स्केल भी ले सकते हो, जैसे एक बॉक्स को आप 2 भी अज्यूम कर सकते हो। सो 2, 4, 6, 8 इस तरह से ले लो, या फिर 5 5 का स्केल ले लो आप, 5, 10, 15, 20 इस तरह से, ठीक है। एंड स्केल आप कोई भी चूज़ कर सकते हो, ये ज़रूरी नहीं है कि जो स्केल मैंने चूज़ किया है आपने भी वही स्केल चूज़ करना है। बस आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो भी स्केल आप चूज़ कर रहे हो उसके अकॉर्डिंगली आपका जो ग्राफ है वो करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पर मैं 5 का ले लेती हूँ स्केल। सो 5, 10, 15, 20, 25, 30, ओके। अब यहाँ पर ये जो फर्स्ट इंटरवल है 450 टू 500, यहाँ पर हमने कितने नंबर ऑफ पर्सन्स रिप्रेजेंट करने हैं, 16। सो यहाँ पर देखो 16 कहाँ पर आएगा, 15 एंड 20 के बीच में। एंड जैसे कि हमने क्वेश्चन नंबर 4 में डिस्कस किया था कि 15 एंड 20 के बीच में हमारे पास इस तरह से कितने पार्ट्स बनते हैं, टोटल 10 पार्ट्स, ठीक है। सो यहाँ पर ये जो सबसे नीचे वाली लाइन है, मतलब यहाँ पर जहाँ पर हम 15 को रिप्रेजेंट करते हैं, वो ये वाली लाइन हो गई, एंड ये वाली लाइन ऊपर वाली जो 20 को रिप्रेजेंट करती है। सो, क्योंकि अब इस पूरे के पूरे 10 पार्ट्स में हम 5 नंबर्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, दैट मीन्स इस तरह से ये जो दो दो पार्ट्स हैं ये मिलके एक एक नंबर को रिप्रेजेंट करते जाएंगे, ठीक है। सो यहाँ पर 15 आ जाएगा, यहाँ पर 16 आ जाएगा, यहाँ पर 17, ये इस तरह से। देन आगे वाले दो लेके ये वाली लाइन 18 को रिप्रेजेंट कर देगी, फिर जो ये वाली लाइन है वो 19 को रिप्रेजेंट कर देगी, एंड लास्ट वाले दो मिलके यहाँ पर 20 रिप्रेजेंट हो जाएगा, ओके। एंड जो सेंटर वाली लाइन होती है, मतलब ये वाली लाइन, ये मिड वाली लाइन होती है, ठीक है। तो इसके ऊपर भी 5 पार्ट्स होते हैं, इसके नीचे भी 5 पार्ट्स होते हैं, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, ठीक है। जस्ट आपको समझाने के लिए मैंने बताया है ये। सो, अब हमने यहाँ पर रिप्रेजेंट करना है 16 को। सो 16 कहाँ पर आएगा, 15 के ऊपर जो सेकंड लाइन है ना, हल्के ग्रीन कलर वाली, लाइट ग्रीन कलर वाली, वहाँ पर आपने मार्किंग करनी है, ठीक है। सो मैंने यहाँ पर जूम कर दिया है ताकि आपको अच्छे से दिख जाए। सो 15 वाली तो ये लाइन हो गई डार्क ग्रीन कलर वाली, इसके ऊपर जो सेकंड है ना लाइट ग्रीन कलर वाली लाइन, ये वाली, यहाँ पर आपने मार्किंग कर देनी है, क्योंकि यहाँ पर आपके दो पार्ट्स हो गए 15 के ऊपर, एंड दो पार्ट्स मिलके एक नंबर बना देंगे। सो 15 प्लस 1 16, ठीक है। अब आपने अपना बार कंप्लीट कर देना है, ओके। सो अब हम बार कंप्लीट कर देते हैं अपना।
ठीक है। नेक्स्ट है 500 टू 550 10। सो 10 तो आराम से रिप्रेजेंट हो जाएगा, 10 रिप्रेजेंट करेगी ये वाली डार्क ग्रीन कलर की लाइन। सो कंप्लीट कर दो इसको। नेक्स्ट है 550 टू 600 12। सो ये यहाँ पर बनेगा, 12 रिप्रेजेंट करना है तो 12 कहाँ पर आएगा, 10 एंड 15 के बीच में। सो इस केस में क्या होगा, यहाँ पर हम समझ लेते हैं, 10 यहाँ पर आ गया, 15 यहाँ पर आ गया। सो यहाँ पर आ जाएगा 11, यहाँ पर आ जाएगा 12, यहाँ पर 13, यहाँ पर 14। अब हमने 12 को रिप्रेजेंट करना है, मतलब 10 के ऊपर 1 2 3 फोर्थ, ये जो फोर्थ वाली लाइन है ना, ये रिप्रेजेंट कर देगी 12 को। ओके, सो यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये 10 आ जाएगा, 10 के ऊपर ये जो फोर्थ वाली लाइन है, फोर्थ लाइट ग्रीन कलर वाली, यहाँ पर, सो यहाँ पर आ जाएगा 12। मतलब ये जो मिडल वाली लाइन है ना, थोड़ी जो ग्रीन डार्क ग्रीन कलर वाली होती है, उसके एक नीचे वाली लाइट ग्रीन कलर वाली लाइन, सो ये रिप्रेजेंट कर देगी 12 को। सो इसको कंप्लीट कर दो, ठीक है। नेक्स्ट है 600 टू 650 20। सो 600 टू 650 यहाँ पर बनेगा 20, ये वाली ग्रीन जो डार्क ग्रीन कलर वाली लाइन है वो रिप्रेजेंट कर रही है। एंड स्टूडेंट्स, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो आपने लाइंस लगानी है ना, वो रूलर की हेल्प से आपने बिल्कुल स्ट्रेट लाइंस लगानी है, फ्री हैंड टेढ़ी मेढ़ी लाइंस नहीं लगानी, उससे क्या है कि आपके मार्क्स कट जाएंगे, ठीक है, कट सकते हैं आपके मार्क्स। नेक्स्ट है 650 टू 725। सो 650 टू 700 यहाँ पर बनेगा, 25 यहाँ पर आएगा, तो बना दो इसको। लास्ट है 700 टू 750 12। सो 700 टू 750 12, 12 हमने पहले भी मार्क किया था यहाँ पर, वैसे ही आपने यहाँ पर बना देना है। ओके, सो यहाँ पर आ जाएगी इसकी हाइट एंड इसको नीचे आप मिला दो, ठीक है। सो मैंने जूम करके आपको इसलिए दिखाया है साथ में ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। सो बार्स बना दिए आपने, अब इनके ऊपर नंबर्स लिख देते हैं कि क्या क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं ये। 16, 10, 12, 20, 25, 12। स्केल लिख देते हैं। सो देखो अलोंग एक्स एक्सिस आपका स्केल क्या है, ये जो एक एक ब्लॉक है ये 50 50 को रिप्रेजेंट कर रहा है, राइट। 450 टू 500, 500 टू 550, 550 टू 600 एंड सो ऑन। सो यहाँ पर आ जाएगा 1 यूनिट इज इक्वल टू 50। वाई एक्सिस के साथ आपने क्या स्केल लिया है, यहाँ पर आपने पाँच पाँच का ब्लॉक लिया है, राइट, 0 टू 5, 5 टू 10, 10 टू 15 एंड सो ऑन।
सो यहाँ पर आ जाएगा 1 यूनिट इज इक्वल टू 5, ठीक है। So this was question number fifth. More questions we will solve in the coming videos. And students, अगर आपको ये वीडियोस अच्छी लगती हैं तो इनको ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने फ्रेंड्स एंड क्लासमेट्स के साथ शेयर कीजिए। Click on the like button अगर वीडियो अच्छी लगती है तो, and do subscribe to the channel. Thanks for watching. Take care.